Congress जो देश की सबसे पुरानी पार्टी है और इसी देश पर करीब सत्तर सालों तक राज किया, लेकिन अगर आज Congress की स्थिति देखें तो स्थिति बद से बदतर है। अब आप इसी बात से अंदाजा लगाइए कि Congress को अब अपनी विरासत बचाने के लिए Bharat Jodo Yatra निकालनी पड़ रही है, लेकिन इस यात्रा का कोई फायदा नहीं और Congress अंदर ही अंदर टूट रही है। तो Rahul Gandhi जी, Bharat Jodo Yatra छोड़ो, Congress जोड़ो यात्रा निकालने की तैयारी करो। आपको बता दें, Rahul Gandhi कन्याकुमारी से कश्मीर तक की Bharat Jodo Yatra पर निकले हैं। इधर उनकी पार्टी के कई दिग्गज नेताओं ने इस्तीफा देकर अपनी राह अलग कर ली। पंजाब से Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra को निकलते ही पंजाब के पूर्व वित्त मंत्री और Congress के दिग्गज नेता रहे Manpreet Singh Badal ने इस्तीफा दिया और BJP का दामन थाम लिया। उन्होंने Congress के शीर्ष नेतृत्व के काम करने के तरीके पर सवाल उठाते हुए अपने पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष को चिट्ठी लिखी है। ये कोई पहला मामला नहीं है जब Congress पार्टी को दिग्गज नेताओं ने झटका दिया हो। इससे पहले Himanta Biswa Sarma, Jyotiraditya Scindia और Gulam Nabi Azad सरीखे नेताओं ने भी अपनी राह अलग कर ली थी। Rahul Gandhi के नाम लिखी गई एक चिट्ठी में मनप्रीत बादल ने लिखा है कि दिल्ली में नेताओं की एक मंडली पंजाब Congress को चला रही है, इससे केवल गुटबाजी बढ़ी है। उन्होंने Congress से इस्तीफा देने के बाद भाजपा का दामन थाम लिया। आपको बता दें कि Himanta Biswa Sarma ने दो हज़ार पंद्रह में पार्टी छोड़ी तो Gulam Nabi Azad ने पिछले साल सितंबर में अपनी राह अलग करते हुए एक पार्टी का गठन किया। Jyotiraditya Scindia, कपिल सिब्बल, अश्विनी कुमार, आर पी एन सिंह, जितिन प्रसाद, सुष्मिता देव, सुनील जाखड़, हार्दिक पटेल, एन बीरेन सिंह, पेमा खांडू, पी सी चाको और Jaibeer Shergill जैसे कई बड़े नेता हाल ही में कुछ वर्षों में Congress से इस्तीफा दे चुके हैं। वहीं Gulam Nabi Azad ने Congress की तत्कालीन अंतरिम अध्यक्षा सोनिया गांधी को पत्र लिखकर इस्तीफा दिया था। इस दौरान उन्होंने शीर्ष नेतृत्व के काम करने के तरीके पर कई सवाल उठाए थे। उन्होंने Congress नेता Rahul Gandhi को भी घेरा था। आजाद ने कहा था कि Rahul Gandhi ने राजनीति में प्रवेश करने के बाद, खास तौर पर सोनिया गांधी द्वारा Congress उपाध्यक्ष बनाए जाने के बाद, Congress के पूरे परामर्श तंत्र को ध्वस्त कर दिया है। और फिर Jyotiraditya Scindia ने दो हज़ार बीस में Congress छोड़ दी। उन्होंने सोनिया गांधी के नाम इस्तीफा पत्र लिखते हुए अपने अठारह साल के संबंधों को खत्म कर लिया। इसके साथ ही उन्होंने मध्य प्रदेश में कमलनाथ की सरकार भी गिरा दी थी। सिंधिया BJP में शामिल हुए, मध्य प्रदेश में BJP की सरकार बनी। सिंधिया आज केंद्र में एक कद्दावर मंत्री हैं। तो Congress पार्टी ने सिर्फ लोगों का इस्तेमाल किया है, काम निकाला, लोगों की बात सुनना बंद किया और Congress ये अब से नहीं, शुरू से करती चली आ रही है। इसीलिए Congress का हश्र आज ऐसा है।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।